नमस्कार, दिन भर के अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर आपका स्वागत है। आज की इंपॉर्टेंट हाइलाइट्स की बात की जाए तो पहली खबर सामने निकल के आ रही है जम्मू एंड कश्मीर से, जहां एक तरफ पूरे देश का ध्यान बांग्लादेश के ऊपर है, वहीं दूसरी तरफ जम्मू एंड कश्मीर के अंदर आतंकियों ने अपनी गतिविधियां और ज़्यादा तेज कर दी है। कल की आई रिपोर्ट्स के मुताबिक आतंकियों के साथ मुठभेड़ में भारतीय सेना के दो जवान वीर गति को प्राप्त हुए हैं। दूसरी अपडेट बांग्लादेश से सामने निकल के आ रही है, जहां पर वो हिंदू पॉपुलेशन जो कि बांग्लादेश के अंदर रहती है, उसने सीमा पर कई बड़े नालों के अंदर खड़े होकर के जय श्री राम के नारे लगाए हैं। इसके अलावा जितनी भी माइनॉरिटी पॉपुलेशन बांग्लादेश के अंदर है, सब एकजुट होकर के अब साथ खड़ी हो चुकी है। तीसरी अपडेट भी बांग्लादेश से सामने निकल के आ रही है, जहां पर भारत की तरफ से बांग्लादेश को भेजे जाने वाली करीब 140 चीजों को रोका जा चुका है। चौथी अपडेट रूस से सामने निकल के आ रही है, जहां पर यूक्रेनी सैनिक रूस की सीमा में करीब 30 किलोमीटर अंदर तक घुस चुके हैं, जिसकी वजह से रूस को इमरजेंसी डिक्लेयर करनी पड़ी है। आइए आज के इस वीडियो में देश दुनिया से जुड़ी हुई सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको बताते हैं। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उन्हें लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये जुड़ी हुई है जम्मू एंड कश्मीर में रिसेंटली हुई एक बड़ी आतंकी घटना से। दोस्तों, जहां एक तरफ पूरे देश का ध्यान इस समय बांग्लादेश के ऊपर है, जो हालात हमें इस समय बांग्लादेश के अंदर देखने को मिल रहे हैं, इससे पूरा देश परेशान है। साथ ही साथ भारत की तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस को बांग्लादेश के बॉर्डर पर तैनात किया गया है ताकि किसी भी तरीके से कोई भी हमारी सीमा में ना घुस पाए। लेकिन इसी बीच जम्मू एंड कश्मीर में आतंकियों ने अपनी गतिविधियां और ज्यादा तेज कर दी हैं। कल की आई रिपोर्ट के मुताबिक जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच हुई मुठभेड़ में भारतीय सेना के दो जवान शहीद हुए हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इसमें कई सैनिक घायल भी हैं। और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि पिछले एक महीने से ज्यादा समय के अंदर 10 से भी बड़ी आतंकी घटनाएं हमें जम्मू एंड कश्मीर में देखने को मिली हैं। कई रिपोर्ट्स तो ये भी बताती हैं कि करीब 600 से भी ज्यादा खतरनाक पाकिस्तानी कमांडो भारत के अंदर घुसे हैं। और इसी कड़ी में अनंतनाग जिले में सुरक्षा बलों को आतंकियों के मौजूद होने की सूचना मिलती है। इस सूचना के आधार पर सुरक्षा बलों ने उस पूरे इलाके की घेराबंदी कर दी और जहां पर ये कई खतरनाक आतंकी पनप रहे थे। लेकिन यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि वही लोग हैं जो कि इन आतंकियों को अपने घरों में जगह देते हैं। करीब एक दर्जन से भी ज्यादा ऐसे लोगों को अरेस्ट किया जा चुका है जो इस तरीके की आतंकियों के साथ मिले हुए थे। लेकिन आज भी ऐसे लोगों की संख्या खासकर जम्मू कश्मीर में बहुत ज्यादा है। लेकिन ऐसे में कई बड़े सवाल खड़े होते हैं सरकार के ऊपर। अगर सरकार यहाँ पर कड़े एक्शन लेना शुरू कर दे तो ये आतंकी एक दिन में मारे जा सकते हैं। और आप जानते होंगे कि हमारी सेना इतनी ज्यादा काबिल है कि एक महीने में हर एक आतंकी या फिर उससे जुड़े हुए जितने भी संगठन, जितने भी लोग जम्मू एंड कश्मीर के अंदर पनप रहे हैं, सबको एक तरफ से साफ कर सकते हैं। बस जरूरत है कि सरकार यहाँ पर साथ देना शुरू कर दे। आपके हिसाब से हमारी ये बात सही है या फिर नहीं, कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये बांग्लादेश से सामने निकल के आ रही है, जहां पर अल्पसंख्यकों के साथ जिस तरीके का अत्याचार हो रहा है, जिस तरीके की घटनाएं सामने आ रही हैं, इससे पूरा देश हैरान है। लेकिन अब पूरे जो अल्पसंख्यक हैं वो एक साथ जुट करके नए संगठन बना चुके हैं ताकि किसी भी तरीके का भेदभाव इन्हें बांग्लादेश के अंदर ना झेलना पड़े और इसे सबसे बड़ा कदम बताया जा रहा है, क्योंकि अगर ये अलग अलग रहेंगे तो डेफिनेटली इनके ऊपर इसी तरीके की घटनाएं हमें देखने को मिलेंगी। लेकिन अगर सभी लोग एकजुट होकर के एक साथ रहेंगे तो डेफिनेटली इन पर कोई आंच नहीं आने वाली है। साथ ही साथ एक और भारत के लिए बड़ी दिक्कत बन चुकी है, क्योंकि हजारों की संख्या में ऐसे अल्पसंख्यक नदी, नाले, झाड़ी, पहाड़ के रास्ते भारत आने की तैयारी में हैं। रिसेंटली एक वीडियो सामने आता है जहां पर तमाम ऐसे अल्पसंख्यक नालों में खड़े होकर के, नदियों में खड़े होकर के जय श्री राम के नारे लगाते हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि बंगाल के कूच बिहार और सीतालकुची में लगभग एक हजार बांग्लादेशी नाले में खड़े होकर के बीएसएफ के सामने हाथ पैर जोड़ रहे हैं कि हमें भारत के अंदर आने दिया जाए, क्योंकि अगर हम यहाँ रहें तो हमारे साथ कुछ भी हो सकता है। लेकिन हमारी फोर्सेस की अपनी मजबूरी है, सरकार का ऑर्डर है और इस समय में हम किसी को अपने देश के अंदर आने की परमिशन नहीं दे सकते, क्योंकि सामने वाला इंसान कौन है, कैसा है, इसके बारे में हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। और अगर दो चार भी गलत आदमी भारत के अंदर आ जाते हैं तो डेफिनेटली इससे भारत को नुकसान उठाना पड़ेगा। बाकी आपके हिसाब से इस प्रॉब्लम का समाधान भारत सरकार को किस तरीके से निकालना चाहिए, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये भी बांग्लादेश से सामने निकल के आ रही है, जहां पर भारत की तरफ से 140 से भी ज्यादा ऐसी चीजें बांग्लादेश को एक्सपोर्ट की जाती थी, जिन पर अब लगभग रोक लग चुकी है, क्योंकि जिस रूट से ये सारी चीजें एक्सपोर्ट की जा रही थी उसे रोका जा चुका है। अगर हम इसे एक्सपोर्ट करने की कोशिश करते हैं तो इस माल को रास्ते में लूट लिया जाएगा, अदरवाइज उन कंपनीज को नुकसान उठाना पड़ेगा जो यहाँ पर इन्वॉल्व हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक बांग्लादेश को भारत की तरफ से चावल, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट, लेदर, इंजीनियरिंग सामान और कई ऐसी चीजें एक्सपोर्ट की जाती थी जिसे डायरेक्टली भारत के उत्तर प्रदेश से बांग्लादेश में एक्सपोर्ट किया जाता था। और इस लिस्ट में 140 से भी ज्यादा ऐसी चीजें हैं जिसमें तमाम खाने पीने की चीजें हैं। लेकिन इस समय बांग्लादेश के अंदर हो रही उथल पुथल के चलते कई रुकावट पैदा हो चुकी हैं और इसी जैसे जो कंपनीज यहाँ पर चीजें एक्सपोर्ट करती थी उनके करीब 700 करोड़ रुपए फंसे हुए हैं। अब जब पेमेंट नहीं आ रही है तो चीजें एक्सपोर्ट करना भी भारत के लिए कई दिक्कत बन सकती है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि कई ऐसे ट्रक खाली हैं या उनमें कई ऐसे सामान हैं जो बांग्लादेश से भारत आने हैं, वो भी सीमा पर रुके हुए हैं, उन्हें भी इस पार नहीं आने दिया जा रहा, क्योंकि उसमें से यहाँ लाने में भी भारत को कई रिस्क हैं, जिसके लिए भारत ने इन सभी चीज़ों को अभी फिलहाल के लिए रोक रखा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये रूस से सामने निकल के आ रही है, जहां पर फाइनली अब यूक्रेन काफी ज्यादा आक्रामक हो चुका है, क्योंकि रिसेंटली इन्हें एफ सिक्सटीन डिलीवर किया गया है और इसको पाते ही यूक्रेनी सेना और ज्यादा खतरनाक हो चुकी है, क्योंकि रूस के इलाके में करीब 30 किलोमीटर अंदर तक यूक्रेनी सैनिक घुस चुके हैं। कल ये खबर सामने निकल के आती है, एक जबरदस्त फायरिंग होती है, ड्रोन अटैक्स किए जाते हैं और मजबूरन पुतिन को इमरजेंसी घोषित करनी पड़ती है। डिटेल्स की बात की जाए तो आप लोग जानते होंगे कि रूस और यूक्रेन के बीच में पिछले ढाई सालों से युद्ध चल रहा है, लेकिन अब इस युद्ध में एक नया मोड़ देखने को मिला है, जहां पर यूक्रेनी सैनिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा के करीब 30 किलोमीटर अंदर घुस चुके हैं। करीब 1000 से भी ज्यादा यूक्रेनी सैनिक उत्तर पूर्वी यूक्रेन सीमा से ओब्लास्ट क्षेत्र के अंदर घुसे हैं और ये पूरी तरीके से रूस का एरिया है। इनके घुसते ही जबरदस्त आर्टिलरी फायरिंग की जाती है, ड्रोन से हमले किए जाते हैं और वहां पर जो भी सैनिक तैनात थे उन्हें पूरी तरीके से पीछे हटा दिया जाता है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक यूक्रेन की तरफ से की गई ये एक्टिविटी रूस के लिए एक बड़ा झटका है और रूस इस चीज से निपटने के लिए किस हद तक जा सकता है इसके बारे में अभी किसी ने नहीं सोचा है। फिलहाल रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने रूस के कुर्स्क ओब्लास्ट क्षेत्र में इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है। इसके अलावा रक्षा के लिए सैनिकों की संख्या और ज्यादा बढ़ाई गई है। साथ ही युद्ध के अध्ययन करने वाली institute for study of war ने तो इस पर कई और खुलासे किए हैं। उनका कहना है कि यहाँ पर कई ऐसे हथियार लाए गए हैं जिन्हें सीधे सीधे यूक्रेन ने अमेरिका से इंपोर्ट कराया है। ओवरऑल बात की जाए तो ये कॉन्फ्लिक्ट अब रुकने वाला नहीं है, अब ये और बड़ी डायरेक्शन में जाने वाला है, क्योंकि रूस पर हुए इस तरीके के अटैक पहले कभी नहीं देखे गए और जब भी ऐसा अटैक रूस के ऊपर होता है डेफिनेटली रूस बड़े तरीके से बदला लेता है। बट शॉकिंग चीज यही, कुछ दिनों बाद पीएम मोदी यूक्रेन विजिट पर जाने वाले हैं। कुछ दिनों पहले वो रूस विजिट करके वापस आ चुके हैं, लेकिन अब यूक्रेन जाने वाले हैं और, और अब इस सिचुएशन को किस तरीके से इंटरनेशनली बैलेंस किया जाएगा आने वाले समय में पता चलेगा, लेकिन सिचुएशन पहले से और ज्यादा क्रिटिकल हो चुकी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत के पड़ोस यानी कि चीन से सामने निकल के आ रही है, जहां पर चीन एक बार फिर नई हरकत करता हुआ पकड़ा गया है और इस बार लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में भारत के खिलाफ चीन ने एक नई दीवार बनानी शुरू कर दी है। रिसेंटली रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन ने बड़े स्तर पर यहां नए गांव बसाने शुरू कर दिए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इन दोनों ही इलाकों में 50 से भी ज़्यादा बड़े गांव चीन की तरफ से बसाए जा चुके हैं और लोगों को यहां पर रहने के लिए पैसे दिए जाते हैं चीनी सरकार की तरफ से। और इन फ्यूचर भारत यहां पर किसी भी तरीके का एक्शन लेने का कोशिश भी करता है तो इंटरनेशनली भारत को यहाँ पर आसानी से घेरा जा सकता है, क्योंकि पहली चीज़ चीन ने यहाँ पर इलीगली गाँव बसा लिए हैं, लेकिन यहाँ पर किसी ने नहीं बोला। लेकिन जब यहाँ पर ह्यूमंस रहेंगे और भारत यहाँ पर किसी तरीके का एक्शन लेने की कोशिश करेगा तो डेफिनेटली इंटरनेशनली भारत को अलग-अलग तरीके से घसीटने की कोशिश जरूर की जाएगी। फिलहाल रिसेंटली न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ पर चीन ने 100 से भी ज्यादा नए गांव बसा दिए हैं और एक तरीके से नई दीवार बनाई जा रही है भारत और चीन के बीच में, खासकर उन इलाकों में जिन्हें भारत अपना क्लेम करता आया है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन गांव में रहने के लिए चीन पैसे देता है, तमाम तरीके की सब्सिडीज दी जाती हैं, उन लोगों को नौकरियां दी जाती हैं। इसके अलावा इन गाँव में अच्छी सड़क, इंटरनेट, बिजली और सभी तरीके की जो फैसिलिटीज़ है वो यहाँ पर भेजे जाते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इन लोगों की सिक्योरिटी के लिए सेना को भी यहाँ पर तैनात किया गया है। यानी कि चीन अपनी वो हर चाल चलने की कोशिश कर रहा है जिससे भारत को घेरा जा सके, और ऐसा इसलिए कि ऑलरेडी बांग्लादेश के अंदर सिचुएशन क्रिटिकल है, भारत का फोकस यहाँ पर रहेगा। लेकिन अब भारत के हाथ में बहुत सारी चीज़ें हैं, भारत को मैनेज करके चलना है, चाहे पाकिस्तान बॉर्डर हो, लद्दाख हो, अरुणाचल प्रदेश हो या फिर बांग्लादेश बॉर्डर, सभी पर हमें एक्टिवली होकर के काम करना होगा। और अभी भी बांग्लादेश के साथ हमें अच्छे रिलेशंस रखने होंगे, क्योंकि ये सीमा हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि यदि यहाँ पर कोई तीसरी शक्ति इन्वॉल्व हो जाती है तो डेफिनेटली भारत के लिए कई दिक्कतें बनेंगी। फिलहाल क्या कुछ कहते हैं आप इन सभी खबरों पर हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो उन्हें लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।